जो महिलाएं प्रेगनेंसी प्लान कर रही होती हैं उनके मन में पीरियड आने या पीरियड मिस होने से पहले ही ये बहुत अधिक उत्सुकता बनी रहती है कि क्या उन्होंने गर्भधारण किया है या नहीं किया है। हालांकि पीरियड मिस होना प्रेगनेंसी का एक अहम लक्षण होता है, लेकिन कुछ ऐसे लक्षण जो कि ज्यादातर महिलाओं में देखे जाते हैं, कुछ शारीरिक बदलाव होते हैं जो महिलाएं समझ सकती है, लेकिन कुछ ऐसे बदलाव भी होते हैं जिन्हें महिलाएं देख नहीं सकती हैं, महसूस भी नहीं कर पाती हैं। ऐसे कुछ खास लक्षण आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो जानने के लिए दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपके मन में कोई डाउट होंगे, कोई क्वेश्चन होंगे तो fast reply के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हैं। चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल बटन प्रेस करिए ऑल के साथ, ताकि ऐसी ही प्रेगनेंसी रिलेटेड वीडियोस आपसे मिस ना हो। तो चलिए ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। आपके शरीर में इस दौरान बहुत सारे हार्मोनल चेंजेस होने शुरू हो जाते हैं जो कि आपकी बॉडी को पूरी प्रेगनेंसी के लिए तैयार कर रहे होते हैं। ये हार्मोन्स जो हैं आपकी बॉडी में लगातार बढ़ रहे होते हैं। दूसरा है, इस दौरान महिलाओं का जो ब्लड फ्लो होता है वो भी काफी तेज हो जाता है, ताकि आपकी यूट्रस तक ज्यादा से ज्यादा इस दौरान रक्त पहुंच सके, जिससे आपके होने वाले बच्चे का विकास काफी अच्छे ढंग से आगे आने वाले महीनों में हो। इसके अलावा इस दौरान आपकी किडनी को भी बहुत अधिक तेजी से और काफी काम करना पड़ता है ताकि ये ब्लड आपके गर्भाशय में अच्छी तरीके से पहुंच सके और काफी अच्छी मात्रा में पहुंचे। तो ऐसे ही कुछ लक्षण जो कि आपको दिखाई नहीं देते हैं इस दौरान आपकी बॉडी में होते रहते हैं। अब बात करते हैं कि वो लक्षण जो आप समझ सकते हैं, जिनसे आइडिया लगा सकते हैं कि हाँ आपने प्रेगनेंसी कंसीव की है। तो इसमें सबसे पहली जो चीज है वो ये कि इस दौरान आपको बार बार यूरिन आ सकती है। दोस्तों, प्रेगनेंसी के 8वें और 9वें महीने में गर्भवती महिलाओं में बहुत अधिक यूरिन बनना नॉर्मल सी बात होती है, क्योंकि इस दौरान आपके गर्भ में शिशु बड़ा हो चुका होता है, वो आपके यूरिनरी ब्लैडर में काफी ज्यादा दबाव डालने लगता है, जिससे आपको बार बार पेशाब आने जैसा महसूस होता है। लेकिन प्रेगनेंसी के शुरुआती दौर में भी आपके ब्लड को यूट्रस तक तेजी से और अधिक मात्रा में पहुंचाने के लिए आपकी किडनी को बहुत ज्यादा ब्लड को फिल्टर करना होता है, जिस वजह से आपको इस दौरान ज्यादा यूरिन बनता है और ऐसे में आपको बार बार पेशाब आती है। तो प्रेगनेंसी के शुरुआती दौर में आपको बार बार पेशाब आ सकता है। दूसरी चीज, आपके इस दौरान और लोगों की तुलना में आपके सूंघने की क्षमता ज्यादा हो जाती है, तो आपको हर छोटी मोटी चीज में गंध ज्यादा आती है और कई बार आपको इससे इरिटेशन भी हो जाती है। नंबर 3 के इस दौरान आपको बहुत अधिक नींद आने लगती है, थकान बहुत ज्यादा लगने लगती है। प्रेगनेंसी के शुरुआती दौर से ही आपके शरीर में अधिक मात्रा में ब्लड बनने लगता है, जिसके लिए आपके शरीर को बहुत अधिक काम करना पड़ता है, क्योंकि ये जो ब्लड होता है आपकी पूरी गर्भावस्था में आपके लिए और आपके शिशु के लिए काफी ज्यादा जरूरी होता है। तो इस दौरान आपका जो शरीर होता है वो ब्लड बनाने में ज्यादा मेहनत करता है, जिस वजह से आपका शरीर आपको काफी ज्यादा थका थका महसूस होता है, आपको बार बार नींद आने जैसा महसूस होगा। इसके अलावा चौथा लक्षण ये कि इस दौरान आपके खाने का टेस्ट बिल्कुल बदल जाता है। कभी अचानक से आपको वो चीजें अच्छी लगने लग जाती हैं जो आप पहले खाना पसंद नहीं करते थे, और जो चीजें आपको पसंद थी उन्हें आप इस दौरान खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं। तो आपकी पसंद नापसंद खाने को लेके अगर चेंज हो रही है तो आप इससे आइडिया लगा सकते हैं। पांचवा लक्षण है दोस्तों इस दौरान मॉर्निंग सिकनेस का होना। प्रेगनेंसी के पूरे 9 महीने जो होते हैं इन्हें 3 तिमाही में बांटा गया है। मेडिकल टर्म में पहली तिमाही को मॉर्निंग, दूसरी तिमाही को नून और तीसरी तिमाही को इवनिंग के नाम से जाना जाता है। तो पहली तिमाही जो कि मॉर्निंग की है, इसमें महिलाओं को ज्यादातर मॉर्निंग में समस्याएं होती है, जैसे कि मॉर्निंग सिकनेस होना। मॉर्निंग सिकनेस ज्यादातर महिलाओं को होती है। तो प्रेगनेंसी के शुरुआती दौर से ही आपको मॉर्निंग में मॉर्निंग सिकनेस, जिसमें कि आपको थकान लगना, जी मचलाना, सिर दर्द होना और उल्टी आना, ये समस्याएं हो सकती हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको अचानक से इस दौरान चक्कर आ जाए तो ये भी प्रेगनेंसी कंसीव करने का एक लक्षण हो सकता है, क्योंकि इस दौरान आपका जो शरीर होता है वो अधिक मात्रा में ब्लड बना रहा होता है और ऐसे में जो ब्लड की वेन्स होती हैं वो कहीं ना कहीं मोटी हो जाती हैं, जिस वजह से आपका जो ब्लड प्रेशर होता है वो गिरने लगता है और आपको चक्कर आने जैसा महसूस होता है या चक्कर आ सकता है। इसके अलावा एक अहम लक्षण जो कि ज्यादातर महिलाओं में देखा जाता है वो है ब्रेस्ट में चेंजेस होना, जो कि होने स्वाभाविक है क्योंकि आपकी ब्रेस्ट भी इस दौरान आपके होने वाले बच्चे के लिए मिल्क प्रोडक्शन का काम आगे जाके स्टार्ट करने वाले होते हैं। आपके ब्रेस्ट में आपको भारीपन महसूस होगा, अगर आप इन्हें टच करेंगी तो आपको बहुत अधिक दर्द का सामना भी करना पड़ता है। इसके अलावा आपको शुरुआती दौर में ही हल्की फुल्की ब्लीडिंग भी हो सकती है। दोस्तों जैसे कि एग जो होता है स्पर्म से फैलोपियन ट्यूब में ही मीट कर लेता है, उसके कुछ दिनों के बाद ये धीरे धीरे आपके गर्भाशय की ओर बढ़ने लगता है और जैसे ही ये गर्भाशय की दीवार में लाइनिंग्स में टकराता है तो वहीं पे ये हल्की फुल्की खरोच की वजह से आपको इस दौरान ब्लीडिंग हो सकती है। इसे इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग कहा जाता है। ये बहुत हल्की भी हो सकती है और आपको थोड़ा बहुत स्पॉटिंग पता भी चल सकती है। और अंत में दोस्तों आपको हाथ पैरों में, कमर में, जांघों में या फिर पेट के निचले हिस्से में ऐंठन महसूस होने लगेगी, क्योंकि इस दौरान आपका जो ब्लड होता है तेजी से बनने लगता है, ब्लड का सर्कुलेशन बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, जिस वजह से आपको अपने शरीर में अकड़न महसूस होगी और ये जो अकड़न ऐंठन होती है वो ठीक उसी तरीके से होती है जैसा कि आपका पीरियड आने से पहले का दर्द होता है। अगर ये ऐंठन, ये दर्द आपको बहुत अधिक इस दौरान होता है तो आपको ऐसे में तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क कर लेना है। तो इन लक्षणों से आप समझ सकते हैं कि आप कंसीव करने की ओर बढ़ रही हैं। I hope कि आपको जो भी जानकारी मैंने दी है वो आपको अच्छी लगी होंगी और प्रेग्नेंट महिलाओं के साथ ये वीडियो शेयर करना ना भूलिएगा। Thanks for watching दोस्तों, फिर मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay happy, stay healthy.